नापपूर में भी कोई नी सोच सकता है कि जोपढ़पट्टी फुटबाल के ओपर कोई फ्ल्म आगे छल के बन सकती है। मैंने भी नहीं सोचा लेकिन आज के दिन में क्यों मेरे को नहीं लेकिन हमारी नाखपूर शहर की जितने भी रहिवासी है जितने स्पोर्ट्समन है यह सब के लिए एक यह अश्चिय करने वाला और आनंद का अख्षण है सोच रही होगा कौन है यह शक्स नाखपूर के विजइबारसे नाम के विधकती और उनकी स्लम नााखपूर और अधारित बेहत जरूरी है दरसल विजे बार से एक रिटायर्ट स्पोर्ट्स कोच और फुटबॉल कोच है वो नापपूर में स्लम सौकर को पेश करने वाले पहले व्यक्ती थे विजे ने जुग्य जोपडी में रहने वाले गरीब बच्चों को फुटबॉल खेलना सिखाया उसके ब कि जब एक दिन मैंने उनको यह देखा यह बच्चे मैदान में यानि होकी की मैदान में की चड़ भरे मैदान में बारिशारी और वो फुटी प्लास्टिक की बखेट को किक करके फुटबॉल समझ रहे और खेल रहे है जिसको किक मिलती हो खेलता है जिसको ने मिली सोता है कि हर शक्स उस पे जितने भी थे उतने ही समय फुल एंजोय कर रहे थे और मैं भी उनको बारिश को कान से उसकी किदारी के पेड़ पर रुका था तो मैं भी देख रहा था कुछ-कुछ मेरे अंदर भी पासान हो रहा था मैं सोच रहा था यह बच्चे जब इतनी देर तक यहां पर है इन वे से किसी ने कोई खर रहा नहीं खाया शराब नीपी इस एक तो यह फूटबाल के महान से ज्यादा देर मेरे पास पर रहा यह वैसे कहना पड़ेगा कि विजे की सोच काफी अच्छी थी लेकिन आपको बता दें कि विजे की शुरुवात के तीछे एक सो 2001 में जोपरपत्टी फुटबाल के नाम से शुरू हुआ और आज दुनिया के 130-140 देशों तक है गया इसलिए कि यह एक मिशन है कि मैं फुटबाल के द्वारा यह जोपरपत्टी में रहने वाले अंड़ प्रिविलेज बच्चों की कैरेक्टर में चेंज कर सकता हूँ इन कोई किसको रिपोर्टिंग करना नहीं है यह मेरा मेरे अपने फैमिली का मेरी मिसेज भी प्राद्यापी कर रही है रंजना बार से मेरे बेटे डक्टर अभीजी बार से यहां पर आ गये थे यह हमारा मिशन होता है तो इसको हम अपने डंग से पूर्ण करते और मुझे गर दरसand फिल्म के लिए निर्देशक नागराज मंझुले नागपूर के विजे बार्सेसे जब मिले थे उन्होंने तब ही सोच लिया था कि इस फिल्म में विजे जैसे उचे कद के व्यक्ति को ही फिल्म में लीड रोल में आए विसे खास बात तो यह एकि फिल्म की शूटि प्लेइन उस वक्त वो उन्हें नहीं जानते थे और ना तब तक उन्होंने सराट देखी थी, उन्हों कहना था कि वो टीवी बगएरा देखते ही नहीं थे, लेकिन अब फिल्म आ चुकी है और सब विजे को भी जान चुके हैं, बताते हैं कि विजे आमिर खान के शो सब्ते म कई बार अपनी टीम होमलेस वर्ल्ड कप फांडेशन द्वारा आयोजित किये जाने वाले होमलेस वर्ल्ड कप में अपनी टीम भेच चुके हैं, कभी चोटी मोटी काम करके अपना गुजारा करने वाले बच्चे आज अच्छी जंदगी जी रहे हैं कि रहे हैं